प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सबका आपका अपने YouTube channel Viable Education Point पर। आज बेटा हम लोग सीखेंगे वही transformation ऑफ सेंटेंसेस का अगला हिस्सा, जो कि आपका है रिमूविंग एडवर्ब टू। ठीक है, आज हम लोग इसको सीखेंगे और इसको सीखने के पहले सबसे पहले हम लोगों को जानना पड़ेगा कि ये जो आपका लिखा है टी डबल ओ, ये होता क्या है। तो जान लीजिए कि ये एक तरीके का एडवर्ब होता है। क्या होता है बेटा? ये एक तरीके का एडवर्ब होता है। इस बात को आप हमेशा के लिए याद रखिए। अगली बात यहाँ पर समझिए कि इसकी हिंदी क्या होती है। तो इसकी हिंदी होती है बहुत, इसकी हिंदी होती है बहुत, और एक इसकी हिंदी होती है आपका भी। ध्यान रखना है यहाँ पर टू, एक, एक तो आपका टू मीन्स होता है बहुत, और एक टू मीन्स यहाँ पर क्या होता है, भी होता है। जैसे कोई यदि आपको प्रपोज करे और प्रपोज में यदि आपसे कह दे I love you, तो आप उसका जो जवाब देते हैं अधिकांशतः तो I love you to, तो वो जो आपका टू होता है वो टू आपका यही टी डबल ओ होता है, और वहाँ पर इस टू की हिंदी भी होती है। अब हमको यहाँ पर स्पेशली इसके बारे में समझना है। देखिए टू मीन्स आपका भी होता है, ठीक है, ये मैंने आपको अभी एग्जांपल बता दिया है। टू मीन्स आपका बहुत भी होता है। इसके बारे में आपको स्पेशली समझना है कि कब टू मीन्स बहुत का यूज करते हैं। और इसको समझने के पहले आप लोग यहाँ पर एक शब्द और समझ लीजिए, जैसे वेरी। वेरी मीन्स भी आपका बहुत होता है और बच्चों टू मीन्स भी आपका बहुत होता है, लेकिन दोनों के यूज में आपका थोड़ा सा डिफरेंस होता है। डिफरेंस ये है कि जब हम लोग वेरी लगाना होता है तो उस वाक्य का जो आपका अर्थ होता है तो वो कुछ पॉजिटिव सेंस में होता है, सुखद होता है, अच्छा होता है। मतलब ये हुआ कि यदि किसी वाक्य में आपका बहुत लगा है तो बहुत के अंग्रेजी वेरी कब लगाएंगे, बहुत के अंग्रेजी हम लोग टू कब लगाएंगे। तो इसको समझने के लिए केवल आपको एक दो उदाहरण छोटे-छोटे समझने हैं। जैसे मैं कह दूं कि वह बहुत अच्छा है, वह बहुत अच्छा है, या कह दें वह बहुत सुंदर है, और एक दूसरा कह दें कि आज बहुत गर्मी है। देखिए दोनों में आपका बहुत आया है। एक में जैसे लिखा है कि वह बहुत सुंदर है, ये वाला बहुत सुंदर है, और बेटा दूसरा वाक्य है आज बहुत गर्मी है। अब देखिए यहाँ पर दोनों में आपका बहुत लिखा है और दोनों में बहुत की अंग्रेजी अलग-अलग आएगी। दोनों वाक्यों में बहुत की अंग्रेजी अलग-अलग आएगी। इसमें बहुत की अंग्रेजी हम लोग लगाएंगे वेरी, और यहाँ पर बहुत के अंग्रेजी लगाएंगे टू। क्यों? इसलिए कि ये जो वाक्य लिखा हुआ है बहुत सुंदर है, ये एक सुखद बात है।
अच्छी बात है, अच्छा लगता है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर आपका वेरी लगा लेंगे। जैसे लिखा आज बहुत गर्मी है, गर्मी होना ये सुखद घटना नहीं है, ये हमारे लिए दुखद है, अवांछनीय है, दुखदाई है, तो यहाँ पर हमको क्या करना है, टू लगाना है। तो क्या समझे आपको आप लोग कि वेरी कब लगाएंगे कि जिन वाक्यों में बहुत दिया जाए लेकिन वो अच्छा हो, सुखद हो, वांछनीय हो, तो वहाँ पर वेरी लगा लेना है। जिन वाक्यों में बहुत हो और उनमें यदि आपका अवांछनीय हो, दुखद हो, अच्छी बातें न लिखी हो, तो वहाँ पर आपका जो है टू लगा लेते हैं। और टू तब भी लगाते हैं जब कोई सिचुएशन ज़रूरत से ज़्यादा हो जाती है और बुरी हो जाती है। जब कोई स्थिति ज़रूरत से ज़्यादा हो जाती है और आपकी बुरी हो जाती है, वहाँ भी हम लोग टू लगाते हैं। जैसे किसी के लिए कह दें कि वह बहुत मोटा है, वह बहुत मोटा है, मतलब बहुत मोटा का मतलब क्या है, वो ज़रूरत से ज़्यादा मोटा है और ये दुखदाई है, तो इस वाक्य में भी आपको क्या करना है, टू लगाना पड़ेगा। मेरे ख्याल से आप लोग बात समझ चुके होंगे कि वेरी की अंग्रेजी मतलब बहुत की अंग्रेजी टू और वेरी कब लगाते हैं। तो जब अच्छी बात हो, सुखद घटना हो, तो वहाँ पर वेरी लगा लीजिए, जब दुखद हो तो वहाँ पर आप लोग जो है टू लगा लीजिए। ये बात आपको समझ में आ गई। अब यहाँ पर आपको एक यूज समझना है टू का। अब यहाँ पर आपको एक टू का पहले यूज समझना है, क्योंकि जब तक आप लोग उस यूज को नहीं समझेंगे तब तब तक आप लोग रिमूविंग टू के वाक्यों को नहीं बना पाएंगे। और यदि आप लोग इस यूज को समझ ले गए तो समझ लीजिए आपके लिए रिमूविंग टू के वाक्य चुटकियों में आ जाएंगे। जैसे टू का यूज क्या है, मान लीजिए किसी वाक्य में आपका एडवर्ब टू दिया जाए, उसके बाद में आपका यहाँ पर एडजेक्टिव दिया जाए, उसके बाद में एडजेक्टिव दिया जाए और उसके बाद में यहाँ पर आपका इस तरीके से दिया जाए कि टू प्लस मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यानी कि इसका नाम हो जाता है आपका इन्फिनिटिव। इसका नाम क्या हो जाता है बेटा, इन्फिनिटिव। तो यहाँ पर क्या समझना है कि जब एडवर्ब टू के बाद एडजेक्टिव दिया जाए, एडजेक्टिव के बाद यहाँ पर आपकी इन्फिनिटिव दी जाए, ऐसी कंडीशन में ऐसी कंडीशन में आपको एक बात यह याद रखनी है कि इस इन्फिनिटिव का जो अर्थ होता है, फिर से सब समझिए, इस इन्फिनिटिव का जो अर्थ होता है इसके रूप का जस्ट विपरीत होता है। तो ये एक तरीके से आपका रूल है कि एडवर्ब टू प्लस एडजेक्टिव के बाद जो इन्फिनिटिव आती है उस इन्फिनिटिव का जो अर्थ निकलता है उसके रूप का जस्ट विपरीत निकलता है। अब बेटा यहाँ पर देखिए रूप शब्द आया है तो रूप का मतलब क्या हुआ और यहाँ पर इन्फिनिटिव का मतलब क्या हुआ, पहले तो आप लोग ये समझ लीजिए। तो पहले आप लोग को समझना इन्फिनिटिव।
थोड़ा सा समझ लीजिए, इन्फिनिटिव क्या होती है? यह एक प्रकार की नॉन फाइनाइट वर्ब होती है और इसको बनाने का तरीका होता है कि जब किसी मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के पहले टू लगा देते हैं तो वह मेन वर्ब वहाँ पर इन्फिनिटिव बन जाती है। जब किसी मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के पहले टू लगा देते हैं तो वहाँ पर वह मेन वर्ब आपकी इन्फिनिटिव बन जाती है। इस बात को ध्यान में रखना है। और इसके यहाँ पर देखिए आपको केवल अभी दो रूप समझने हैं, एक तो इसका पॉजिटिव रूप, एक इसका पॉजिटिव रूप और एक इसका यहाँ पर आपका निगेटिव रूप। पॉजिटिव रूप का मतलब क्या हुआ? तो पॉजिटिव का मतलब है जब केवल मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के पहले केवल आपका टू दे दिया जाए, ये आपका पॉजिटिव हो गया। और यदि मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के पहले not to दे दिया जाए तो इस समझ लीजिए ये यहाँ पर इन्फिनिटिव का निगेटिव रूप है। समझे ना कि मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के पहले not to दे दिया जाए तो इन्फिनिटिव का आपका नेगेटिव रूप हो गया। यदि मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के पहले केवल टू दिया जाएगा तो ये इन्फिनिटिव का यहाँ पर आपका पॉजिटिव रूप हो जाएगा। बात समझ में आ गई। वही बात मैंने यहाँ पर बताई अभी कि एडवर्ब टू के बाद एडजेक्टिव और एडजेक्टिव के बाद जो इन्फिनिटिव दी होती है तो इस इन्फिनिटिव का अर्थ हमेशा इसके रूप का विपरीत हो जाता है। वो कब? जब इस इन्फिनिटिव के पहले यहाँ पर आपका ये एडवर्ब टू दिया गया हो। देखिए यहाँ पर आपके दो एग्जाम्पल लिखे हैं, आपको समझना है कैसे इसका रूप आपका उल्टा हो जाता है या कैसे इसका अर्थ इसके रूप का उल्टा हो जाता है। जैसे लिखा है he is too fat to run, यहाँ पर देखिए आपका एडवर्ब टू लिखा है, ये एडवर्ब टू के बाद में यहाँ पर फैट मीन्स मोटा आपका एडजेक्टिव दिया गया है। एडजेक्टिव के बाद में यहाँ पर लिखा टू रन, इसके मीन्स होता है दौड़ना। अब देखिए इन्फिनिटिव अभी यहाँ पर किस फॉर्म में है, पॉजिटिव में है कि यहाँ पर आपका निगेटिव में है। तो देख पा रहे हैं कि ये इन्फिनिटिव यहाँ पर आपके पॉजिटिव के फॉर्म में है क्योंकि टू प्लस मेन वर्ब लिखा है। अब इसका जो यहाँ पर अर्थ निकलेगा तो इसका अर्थ यहाँ पर बेटा कैसा निकल रहा है, निगेटिव में। मतलब यहाँ पर दौड़ना का मतलब आपका कैसा अर्थ आ जाएगा, ना दौड़ पाना। तो जब हम लोग इसको बनाएंगे तो इसका अर्थ यहाँ पर आपका निगेटिव हो जाएगा। इसी तरीके से देखिए he is too tall not to touch this branch of this of the tree. ये देखिए यहाँ पे आपका यहाँ पर एडवर्ब टू लिखा है, एडजेक्टिव दिया गया है और not to touch यहाँ पर ये इन्फिनिटिव दी गई जो कि निगेटिव के फॉर्म में है और इसका जो अर्थ निकलेगा तो बेटा आपका पॉजिटिव के फॉर्म में आएगा। इसका जब अर्थ निकालेंगे तो ऐसा आएगा कि वह इतना लंबा है कि वह पेड़ की इस शाखा को छू सकता है, जबकि पहले वाले का अर्थ क्या होगा कि यहाँ पर वह इतना मोटा है कि वह दौड़ नहीं सकता है। तो देखिए दोनों का अर्थ यहाँ पर आपका इसके रूप का उल्टा हो जाएगा, ये बात आप लोग हमेशा ध्यान में रखिएगा। तो देखिए अभी तक आपने क्या क्या सीखा। एडवर्ब, ये जो आपका टी डबल ओ है ये एक तरीके का आपका एडवर्ब होता है, इसके हिंदी बहुत तथा इसकी हिंदी भी होती है। वेरी मीन्स भी आपका बहुत होता है, लेकिन टू का यूज आपका नेगेटिव यानी कि नकारात्मक सेंस में होता है और वेरी का यूज आपका जो है पॉजिटिव सेंस में होता है। दूसरी बात ये सीखी आपने, यदि किसी यदि किसी वाक्य में एडजेक्टिव प्लस इन्फिनिटिव के पहले एडवर्ब टू दिया होगा तो इस इन्फिनिटिव का जो अर्थ निकलेगा इसके रूप का जस्ट विपरीत हो जाएगा। इन्फिनिटिव क्या होती है, जब किसी मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के पहले टू लगा देते हैं तो वह मेन वर्ब आपकी वहाँ पर इन्फिनिटिव बन जाती है। इन्फिनिटिव के यहाँ पर देखिए दो रूप आपका पॉजिटिव प्लस निगेटिव। पॉजिटिव का मतलब क्या होता है कि जब मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के पहले टू लग जाएगा तो आपका पॉजिटिव। निगेटिव का मतलब क्या हुआ कि जब मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के पहले not to आ जाएगा तो इसका रूप यहाँ पर निगेटिव। ये मैंने यहाँ पर आपको दो एग्जाम्पल बताए कि he is too fat to run, वह इतना मोटा है कि वह दौड़ नहीं सकता, वह इतना मोटा है कि वह दौड़ नहीं सकता है। तो यहाँ पर देखिए दौड़ नहीं सकता है कि यहाँ पर आपका अर्थ आ जाएगा, जबकि इसका जो अर्थ आएगा वह इतना लंबा है कि वह पेड़ की इस शाखा को छू सकता है, यहाँ पर आपका अर्थ आएगा। तो जो छू सकता है इस तरीके का निकालेंगे, यहाँ पर नॉट का अर्थ नहीं आएगा। इतनी बात आपको समझ में आई। अब बढ़ते आगे हम लोग पहले ये समझें कि ये जो आपके वाक्य होते हैं तो पेपर में कितने तरीके से पूछे जाते हैं और आप लोग इनका जब बनाओगे तो आप लोग कैसे करके बनाओगे, ठीक है। मतलब ये जो वाक्य होंगे ये वाक्य बेटा पेपर में कितने तरीके से पूछे जाते हैं। देखिए ये जो आपका वाक्य होगा ये वाक्य आपके एग्जाम में तीन तरीके से पूछा जा सकता है। तीन तरीके से कौन-कौन से? एक तो ये होगा इस वाक्य में से रिमूविंग टू, ये रिमूव एडवर्ब टू, मतलब इससे रिमूव मतलब क्या है, एडवर्ब टू को यहाँ से हटाना है, इस तरीके से पूछेगा। ये तो पूछेगा इस वाक्य का यहाँ पर अफर्मेटिव, ये तो पूछेगा इस वाक्य का यहाँ पर अफर्मेटिव या निगेटिव। अभी समझा रहा हूँ कब निगेटिव में पूछेगा कब आपका अफर्मेटिव में। तीसरा ये तो पूछेगा इस वाक्य को आप लोगों को कॉम्प्लेक्स सेंटेंस के रूप में से बदलना है। तीन में से कुछ भी कहे बनेगा आपका एक ही। तो मैंने क्या बताया, ये वाक्य आपका तीन तरीके से पूछा जा सकता है। पूछे कुछ भी, बनेगा आपका एक ही, ठीक है। चाहे तो यहाँ से एडवर्ब टू को हटाने के लिए कहेगा तब भी आपको उसी प्रकार से बनाना है, ये सी का अफर्मेटिव या निगेटिव कह दे तब भी आपको उसी तरीके से बनाना है, और या तो आपका कॉम्प्लेक्स कह दे तब भी आपको उसी तरीके से बनाना है। और देखो जब भी अफर्मेटिव या निगेटिव होगा तो कोई दो में से एक अकेले कहेगा, वो कैसे आप लोग समझेंगे कि ये किसमें पूछेगा, तो इसके लिए ये समझ लीजिए, ये इन्फिनिटिव का आप लोग केवल यहाँ से देख लीजिए। यदि इन्फिनिटिव यहाँ पर आपके पॉजिटिव में है तो पूछेगा कि इसका आपको निगेटिव बनाना है। यदि इन्फिनिटिव यहाँ पर आपके निगेटिव में है तो पूछेगा कि इसका आप लोगों को यहाँ पर अफर्मेटिव बनाना है। तो बात समझ में आ गई। यदि ये इन्फिनिटिव आपका पॉजिटिव में लिखी होगी तो इसको पूछेगा कि इस वाक्य का निगेटिव बना दीजिए, और यदि इन्फिनिटिव आपके निगेटिव में दी गई होगी तो पूछेगा कि इस वाक्य का आप लोग यहाँ पर अफर्मेटिव बना दीजिए, ठीक है। लेकिन बनेगा आपका एक ही। आप समझते हैं यहाँ पर इसके बनाने के तरीके को। तो देखिए जब आप लोग यहाँ पर बनाने के तरीके को सीखेंगे तो आपको ये जो दो टू दिख रहे हैं, आप लोगों को ये जो है दो टू दिख रहे हैं, केवल आपको इन दोनों टू को हटा देना है। एक तो ये वाला टू जो कि एडवर्ब टू के रूप में लिखा है, और ये वाला टू जो कि आपको इन्फिनिटिव टू के रूप में लिखा है। ध्यान रखिए इन्फिनिटिव टू को ही हटाएंगे, यदि इन्फिनिटिव टू ना हो तो वहाँ से नहीं हटाएंगे। इन्फिनिटिव टू का मतलब क्या है कि ये क्रिया आपकी इन्फिनिटिव है पूरी, और इस मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के पहले जो टू लिखा है इसको हम लोग यहाँ पर इन्फिनिटिव टू कह सकते हैं, ठीक है। तो जो मुख्य क्रिया की फर्स्ट फॉर्म के पहले टू लिखी होगा, टू आपका लिखा होगा, उसी टू को हटाएंगे, बाकी यदि और भी टू दिए जाए तो उसको वहाँ से नहीं हटाना है। और देखिए बनाने के तरीके में क्या है कि जहाँ आपका एडवर्ब टू होता है इसकी जगह पर आपको हमेशा सो लगाना है, जहाँ आपका एडवर्ब टू होता है उसकी जगह पर आपको हमेशा सो लगाना है, और जहाँ पर आपका इन्फिनिटिव टू होता है उसकी जगह पर आपको कुछ शब्द लिखने हैं। सबसे पहले तो दैट लिखना है, दैट के बाद में यहाँ पर आपको सब्जेक्ट लिखना है, और किसका, इस इन्फिनिटिव का सब्जेक्ट, ठीक है ना। सब्जेक्ट मतलब आपका किसका, इन्फिनिटिव का सब्जेक्ट, और उसके बाद में आपको कैन या could, can या कुड, ठीक है। यदि इस वाक्य को आप लोगों को नेगेटिव में बदलना पड़े तो आप लोग कैन या कुड के साथ में नॉट लगा लेंगे, और यदि वाक्य को नेगेटिव में न बदलना पड़े तो आप लोग यहाँ पर केवल कैन या could he लगाएंगे। बात समझ पाए ना कि एडवर्ब टू की जगह पर हमेशा सो लगाना है। इन्फिनिटिव टू, इन्फिनिटिव टू का मतलब जो मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के पहले टू लिखा होगा उस टू की जगह पर आपको तीन प्रकार के शब्द लगाना है। सबसे पहले तो दैट लिखना है, दैट के बाद में सब्जेक्ट लिखना है। कौन सा सब्जेक्ट लिखना है? जो इस इन्फिनिटिव का सब्जेक्ट यहाँ पर लिखना है। और आपको अभी मैं जो भी वाक्य बताऊंगा उनमें से ये वाला जो सब्जेक्ट दिया गया होगा यही सब्जेक्ट ही आपका इन्फिनिटिव का सब्जेक्ट हो जाएगा। देखिए कैसे। और इसके बाद में कैन या कुड लगा देना है और कैन या कुड के साथ में आपको नॉट लिखना पड़ेगा यदि इस वाक्य को निगेटिव के फॉर्म में बनाना है। यदि निगेटिव के फॉर्म में नहीं, में नहीं बनाना है तो आपको वहाँ पर नॉट नहीं लगाना पड़ेगा। समझ गए? अब यदि हम लोग इस वाक्य का जब बनाएं, ये रिमूविंग टू या अफर्मेटिव या निगेटिव या कॉम्प्लेक्स, तो बेटा कैसे बनाएंगे समझिए। इस वाक्य का जब रिमूविंग टू से बनाए या अफर्मेटिव या निगेटिव जो भी कहेगा, मतलब इसका आपका क्या पूछेगा, निगेटिव पूछेगा। जब निगेटिव बनाए इस वाक्य का हम लोग जब भी कॉम्प्लेक्स बनाएंगे तो कुछ इस तरीके से आएगा बेटा कि he is clear, यहाँ पर सो, जो कि टू की जगह पर तो क्या लगा, सो लगा देना है, फैट की जगह पर आपका फैट आ जाएगा। ये जो आपका लिखा है इन्फिनिटिव टू, इसके जगह पर सबसे पहले दैट लिखना है, दैट के बाद में आपको कैन या कुड लगाना है। अब कैन या कुड में भी आपका डिफरेंस है कि जब आपका ये वाक्य प्रेजेंट में दिया जाए तो कैन लगा दीजिए, और जब आपका वाक्य पास्ट में दिया जाए तो आप लोग कुड लगा दीजिए। ये ऐसा समझ लीजिए कि जब आपका वाक्य पास्ट में दिया होगा तब आपको हमेशा कुड लगाना है, और जब वाक्य पास्ट में न दिया हो तब हमेशा आपको जो है कैन लगाना है। तो देखिए ये वाक्य आपका पास्ट में नहीं है तो इसलिए यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, कैन लगाना पड़ेगा। लेकिन इस कैन को लगाने के पहले आपको सब्जेक्ट लिखना है, और वो भी कौन सा सब्जेक्ट, सब्जेक्ट ऑफ इन्फिनिटिव, इस इन्फिनिटिव का सब्जेक्ट। अब समझिए क्या लिखा, वह इतना मोटा है कि वह दौड़ नहीं सकता, वह इतना मोटा है कि वह दौड़ नहीं सकता। और जो इस तरीके के वाक्य मिलेंगे, ये ज़्यादातर जो वाक्य मिलेंगे, ज़्यादातर वाक्यों में जो ये सब्जेक्ट दिया गया होगा यही सब्जेक्ट आपके इन्फिनिटिव का भी सब्जेक्ट हो जाएगा। इसलिए बेटा इसी को दोबारा यहाँ पर लिख देंगे। क्लियर? तो ही, और इसके आगे क्या आ जाएगा बच्चा, कैन, और यहाँ पर आपको नॉट लगाना पड़ेगा। ठीक है, तो ही can not और आगे रन, इस तरीके से। एक वाक्य और समझिए अभी। I was too hungry to work anymore. इसका जब आप लोग बनाएंगे आई आ जाएगा, वॉज आ जाएगा, टू की जगह पर आपका सो आ जाएगा और हंग्री की जगह पर आपका हंग्री आ जाएगा। क्लियर? अब देखिए ये वर्क मुख्य क्रिया के जस्ट पहले दिया गया है, इसकी जगह पर आपको पहले क्या लिखना है, दैट. सबसे पहले यहाँ पर आप लोग दैट लिख लीजिए, दैट आ गया। आप क्या लिखेंगे, सब्जेक्ट। कौन सा सब्जेक्ट, इन्फिनिटिव का सब्जेक्ट। तो मैंने बताया कि ज़्यादातर वाक्यों में ये जो सब्जेक्ट दिया जाता है यही सब्जेक्ट आपके इन्फिनिटिव का भी सब्जेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पर क्या लिख दिया जाएगा, आई। अब देखिए वाक्य आपका पास्ट में है तो यहाँ पर कैन आएगा कि कुड आएगा। मैंने बताया था अभी यदि पास्ट में दिया जाए तो कुड लगा दीजिए, यदि पास्ट में ना हो तो वहाँ पर आप लोग कैन लगा दीजिए। तो यहाँ पर क्या जाएगा आपका कुड, ठीक है, और आपका वर्क एनी मोर, इस तरीके से आपका वाक्य बन जाएगा। क्लियर? आप आज के वीडियो में केवल इतना ही रखते हैं, उसका जो अगला वीडियो होगा अगले वीडियो में आपको कुछ इसके आगे की चीज़ें सीखने को मिलेंगी। और वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के पास में। अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।